देखिए, पहले सबसे पहले तो डॉक्टर Sambit Patra को ठंडी हवा जो ओवैसी साहब बता रहे थे वो नजर नहीं आई, गर्म हवा पे चले गए। ओवैसी साहब बात कर रहे थे हिंदुस्तान के अपने वतन अजीज की, ये लफ्ज इस्तेमाल करा उन्होंने, वतन अजीज यानी हमारा प्यारा वतन, और ये चले गए स्वीडन और चाइना और अमेरिका पे। तो ये जो जुल्म करने वाले लोग होते हैं उनकी इस तरह की मानसिकता बन जाती है कि वो ठंडे को भी गर्म कर देते हैं। दूसरे नंबर पे आप आइए कि मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, मुसलमान डरा हुआ है। नहीं, मुसलमान बिल्कुल डरा हुआ नहीं है। यही बात बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने अपनी स्पीच में कही कि आपको डरने घबराने की जरूरत नहीं है, अगर तुम मोमिन हो तो तुम ही गालिब रहोगे। मोमिन का मतलब यही है कि आदमी हक पे जमा रहे, डरे नहीं, घबराए नहीं और भागे नहीं, मैदान छोड़ के नहीं भागे।
और गालिब का मतलब, गालिब का मतलब, गालिब का मतलब
तीसरी बात है, गालिब का मतलब होता है आपका वर्चस्व रहेगा, हाँ, वर्चस्व रहेगा, यानी आप ही डोमिनेंस रहोगे अगर आप मोमिन हो।
वर्चस्व रहेगा, अब ये अब ये अब ये बात अब ये बात बताइए, अब आप उनकी बात को कहीं ना कहीं जस्टिफाई कर रहे हैं।
अब आइए मैं आगे आगे अपनी बात की, अब जरा मैं इन पे आ जाऊं। अब सुनिए साहब, अभी जो इन्होंने कहा हमारे रागी साहब ने, जो बहुत विद्वान है, मुझे आज ही पता चला कि मैं तो यंग समझता था, लेकिन आप 57 इयर्स के और बड़े प्रोफेसर हैं।
हाँ।
अगर आप दो घंटे की बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की कल स्पीच ही सुन लेते तो पूरा कुरान समझ में आ जाता। यानी वो कुरान जो ये इस बात की तलकीन करता है कि आपको जालिम के खिलाफ झुकना नहीं है और सब्र के साथ उसका मुकाबला करना है।
नहीं, आप इन्होंने मैंने मैंने वो सुना और मैंने बोला भी आपकी ओपनिंग में कि सब्र शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया।
इसका मतलब ये है कि आपको कोई उसे अटैक नहीं करना है, कि सब्र के साथ।
नहीं नहीं, इन्होंने इन्होंने जो कुरान का एक एक्सर्प्ट कोट किया है, क्या वो वो सही है?
तो जो नहीं, ये बिल्कुल असल में कुरान में क्या है, कुरान में जब अब एक सब्जेक्ट आता है तो उसकी डिफरेंट डिफरेंट आयत होती हैं। एक पर्सपेक्टिव में, एक किसी बैकग्राउंड में कुरान अपनी बात कहता है, एक पूरी स्टोरी सुनाता है, उसके बाद बात कहता है। तो जो बात कहता है वो छोटी सी आयत उन्होंने कोट कर दी, अगर पूरा उसको कोट करें तब पूरा विषय समझ में आए, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट।
आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। ओके ठीक है, Sambit Patra जी।
जी
देखिए, मुबारक हो। पहले तो कल आचार्य जी आज़म खान जी के घर गए, उन्होंने ईदी भी दी, ईद भी मनाया, अच्छी बात है। मगर मुझे एक तस्वीर दिखाइए, आज़म खान किस दिन त्रिपुंड लगा करके, टीका लगा करके दिवाली में गुरुजी के घर आके दिया जला रहे हो, एक दिखा दीजिएगा जरा। मुख्तार अंसारी आ गया हो कभी। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं, देखिए कुछ बातें कड़वी होती हैं, मगर सौरभ जी भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, आचार्य भी जानते हैं, और जो ऑडियंस बैठी है वो भी जानती है। वो ये है कि डोमिनेंस, ये जो शब्द, इस शब्द का प्रयोग पहली बार डिबेट में नहीं हुआ। अभी इन्होंने गालिब का अर्थ आपने पूछा और कलीम साहब ने कहा कि तुम्हारा, अगर तुम सब्र रखोगे तो तुम्हारा डोमिनेंस होगा।
जी।
बिल्कुल यही है, सब्र रखो और उसी राह पे चलते रहो जो राह हम बता रहे हैं, डोमिनेंस तुम्हारा ही होगा। जमुना पार चले जाइए।
बिजली का बिल कितना भी आ जाए आपका, हिम्मत किसी की जाके जो बिजली का बिल आपसे ले ले।
पुलिस तो आपके पास है, क्या करती है?
मैं सा, साहब देखिए, हम लोग आराम से अच्छी डिबेट हो रही है, मैं आपका भी बधाई करता हूं कि आप भी नहीं चिल्ला रहे, मैं भी नहीं चिल्ला रहा हूं।
अच्छा ठीक ठीक।
पुलिस तुम्हारे पास है, ठीक है, पुलिस हमारे पास है, पुलिस लाठी लेके जाएगी, ये लाठी लेके जाएगी, वहां पहले से ही छत पे पेट्रोल बम रखा रहेगा, वो पेट्रोल बम मारेंगे, पत्थर मारेंगे, फिर कोई किसी को अरेस्ट करके लेके आएगा, फिर शुरू हो जाएगा डरना मत मुसलमान, ये जो पुलिस है ना, हिंदुओं की पुलिस है, ये तुम्हें डराने की कोशिश कर रही है, तुमसे बिजली का बिल, वो बिजली के बिल भुला दिया जाएगा, उसके बाद शुरू हो जाएगी तुमको डराने की कोशिश। ये हकीकत है और ये हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा जानता है, मगर वाहरे राजनीति यहां सेक्युलर वोट पाने के लिए कोई सच्चाई बोलने के लिए तैयार नहीं है। हमें भी पॉलिटिकली करेक्ट रहना है। आचार बेचारे आचार्य जी की तो और बड़ी विडंबना है। इन्होंने कहा ये जो कांग्रेस पार्टी, ये जो एआईएम मुस्लिम लीग पार्टी, मतलब एआईएमआईएम है, गलती से मुस्लिम लीग कह दिया, एआईएमआईएम है, ये मुसलमानों को कंसोलिडेट कर रही है कि तुम हिंदुओं से डरना मत, वो तुम डरा रहे हैं। और ये जो BJP है ये हिंदुओं को कंसोलिडेट कर रही है क्योंकि वो बोले तुम मत डरो मुसलमानों से, हम देखेंगे। ये जो कांग्रेस पार्टी है ये बीच में आ चलो चलो यहां पे ज्यादा हिंदू है, त्रिपुंड लगाओ, त्रिपुंड लगाओ, कहाँ जनेऊ इसके ऊपर लाओ, आ यहां मुसलमान, हाँ हाँ मुसलमानों की, ये बीच सरयू में डूबने वाली है, आधी डूब गई है पूरी। देखिए हकीकत जब तक नहीं बोलिएगा तब तब आप डूबिएगा।
चलिए आचार्य जी, अब आचार्य जी इसका जवाब दे दें।
देखिए, दो बातें हैं। एक बात है कि इस्लाम सही है या गलत है, सनातन सही है या गलत है। रागी साहब और कलीम साहब, रागी साहब हमला कर रहे हैं, जो बुनियादी बात है वो ये सिद्ध करना चाहते हैं कि प्रॉब्लम इस्लाम में है, और कलीम साहब उसका पक्ष ले रहे हैं क्योंकि उनका फ़र्ज बनता है। मैं इस्लाम क्या है इस पर बात नहीं करना चाहता, धर्म क्या है मैं मानता हूं कि बिलीफ जो है वो हमारे धर्म का आधार है। हमारा धर्म क्या है? हमारा सनातन धर्म इसीलिए करोड़ों वर्षों से नहीं मिटा। हम फैनेटिक नहीं हैं, हम उदारता का नाम सनातन, क्षमा का नाम सनातन, दया का नाम सनातन, करुणा का नाम सनातन। इसीलिए भगवान को करुणा निधान कहा गया है, इसीलिए दया का सागर कहा गया है, इसीलिए दीन बंधु कहा गया है।
आचार्य जी आपकी बात का मैं उत्तर, आपकी बात का उत्तर ले रहा हूं, एक मिनट, बाकी बाकी मैं गेस्ट पे नहीं नहीं ठीक ठीक, उदारता उदारता अपनी जगह पर।
हम फैनेटिक ना थे, ना है, ना हो सकते हैं।
आज सवाल यह है कि अगर किसी कानून का पालन कराया जा रहा है तो उसमें कौन सी कठोरता है, उदारता का सवाल है। कानून है तो है, लाउडस्पीकर
सौरभ जी,
हम कहां विरोध कर रहे हैं?
लगेगा नहीं लगेगा इस पर कानून है, कितने
सौरभ जी एक मिनट
मैं जवाब दूं या संबित जी
में बजेगा इस पर कानून है।
आचार्य जी के
देंगे? मैं
कर, नहीं, मैं
बाद
दूं?
एक, एक, एक,
मैं
एक मिनट।
अच्छा एक सेकंड, आप शॉर्ट में, वैसे बारी उनकी है।
एक सेकंड
जी
देखिए
संबित जी,
हमें हमें भी बोलना है।
जी जी जी
जो बहुत आचार्य जी ने बहुत अच्छा रखा, मैं भी शांति से उसके बाद पूरी बारी उनकी रहेगी।
मेरी बारी।
देखिए एक कहानी बताता हूँ। इन्होंने कहा भगवान कृपालु, भगवान कृपा निधान और एकदम करुणामय हैं। एक कहानी है, एक सेठ जी होते थे, वो सेठ जी बहुत अमीर थे, बहुत पुरानी है, 500 साल पुरानी है, उस समय रेल रेल वेल कुछ नहीं थी। तो 500 साल पहले सेठ जी बहुत अमीर थे। वो सेठ जी एक शहर से दूसरे शहर बहुत सारा पैसा लेके अंदर जा रहे थे, अंगटी में छुपा करके। उनके पास एक बंदूक था, तो बंदूक रखा हुआ था अंदर पूरा छुपा करके। जब रास्ते में जा रहे थे तो डकैतों ने पकड़ लिया सेठ जी को, ले सेठ जी तू निकाल, पैसा भी ले गए, फिर टिफिन भी टिफिन भी ले लिया उसका। तो फिर बोला अभी धोती भी खोलो, तुम्हारा ये भी खोलो, गमछा भी दो, सब कुछ ले लिया। तो कच्छे में सेठ जी आ गए, तो बोला अरे ये क्या है? तो देखा कट्टा था, तो बोले इसको क्यों रखा था? तो बोल रहे थे इसको रखा था जब बुरा दिन आएगा तो चलाऊंगा। तो बोले अरे सेठ जी तुम्हारा तो धोती भी ले गया, और बुरा दिन क्या आएगा, कब चलाएगा इसको तू, कब चलाएगा? तो ये जो करुणा निधान, अरे भगवान चक्रपाणी भी है।
सर
ये क्या ये, ये
सुनिए सुनिए,
सौरभ जी।
क्या आप आज के हिंदुओं की दशा बता रहे हैं?
जी जी।
ना ना ना, मैं तो कहानी बता रहा हूँ, मैं तो
फिर
नहीं नहीं, हिंदुओं की दशा बता रहे हैं।
कहा, एक सेकंड एक सेकंड, मैं कहा, एक कहानी बता ए, ए, एक सेकंड सर, सर एक सेकंड सर, कलीम साहब एक सेकंड, मैं तो ये केवल कहानी बता।
मोहन भागवत जी ने जो कहा है ना, जी जी।
अब देखिए इन्होंने जो प्रश्न उठाया, उन्होंने कहा कि अपने अपने तरीके से जी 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 जिए, कोई किसी के तरीके में ना घुसे, आप ठीक रहिए हम ठीक रहिए। बिल्कुल देखिए मुहर्रम का यहाँ पर ताजिया निकलता है, मुहर्रम की यहाँ जुलूस निकलती है। आप मुझे एक इंस्टेंस बताइए जब हिंदुओं ने अपने छतों के ऊपर से पत्थरबाजी शुरू कर दी हो। हो ही नहीं सकता है जी, करुणा करुणा भरा हुआ है, हो ही नहीं सकता है। लाखों लोग सड़कों पर रहेंगे, हम कर नहीं सकते, मगर आप कहते हैं कि
नहीं नहीं इस बार तो आरोप है ना कि हो रहा है कि निकले आप मस्जिद के बाहर जाएंगे यात्रा लेकर के, फिर वहां पर गाली गलौज होगी, फिर उसके बाद भगवा झंडा मस्जिद के अंदर फेंका जाएगा।
नहीं, आप मुझे आप ना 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 कौन नहीं कौन ना ना, ये गलत बात है, ये बहुत कुछ गलत। आप बताइए मुहर्रम के जुलूस इस देश में कब से निकल रहे हैं, ताजिया कब से निकल रहा है?
हम्म
एक बार फेंका गया, मगर ऐसा क्यों होता है कोई भी रामनवमी का जुलूस या हनुमान जी के का शोभा यात्रा जब तथाकथित
वो आपके वो आरोप जो वो लगाते हैं ना, वो आपने जो भी कहानी सुनाई वही है, ये कट्टा वो सेठ जी के पास था वो तो चला ही नहीं, आज चलाया जा रहा है।
नहीं नहीं मैंने इस नहीं नहीं देखिए कोट एंड कोट कट्टा चलाया तो कभी कट्टा नहीं चलना चाहिए। कट्टा चलाने का अर्थ होता है कि असर्टिव होना, कि आदमी आज अपने अधिकार, ये मुसलमान क्षेत्र है, यहां से हनुमान जी की शोभा यात्रा निकाल दोगे तुम्हारी मजाल है।
हम्म
तो हमारे लोग भी कहते हैं कि मुसलमान क्षेत्र का को है, ये कोई मुसलमान इलाका नहीं है, सबका इलाका है।
चलिए ठीक, अब अब कलीम साहब कल, कलीम साहब फिर रागी साहब जी, उनको कम समय मिला जी
देखिए जहां पे आपका ये स्टूडियो जहां बहस चल रही है, यहीं के सेक्टर 39 पुलिस स्टेशन में एक बलात्कारी को पुलिस पकड़ के लिए आई। उस बलात्कारी को छुड़ाने के लिए वीएचपी और बजरंग दल के कार्यकर्ता चले गए और थाने में घुस के पुलिस वालों की पिटाई करी।
जी।
ऐसा मोहन भागवत जी और डॉक्टर Sambit Patra जी और आरएसएस ने सबने मिलकर इकट्ठा थमाया है। दूसरा, अभी अयोध्या में दो दिन पहले की वाकया है कि एक रेडी, हिंदू रेडिकल ने मिलकर, उसमें मिश्रा जी और पांडे जी और उनके दस साथी शामिल हैं, उन्होंने बाकायदा मस्जिद के बाहर पोर्क फेंका, कुरान की बेहुरमती करते हुए चीज फेंकी और वह पकड़े गए।
ठीक ठीक।
तो अब सवाल यह है कि अगर ये मुसलमानों के खिलाफ जुल्म नहीं है, जिन पर छोटी सी गलती पे बुलडोजर चलता है, तो क्या इनके खिलाफ यूएपीए लगेगा?
ना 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 कलीम साहब आप अच्छा पॉइंट पे ले आए। सवाल यह है, और मैं फिर वापस जा रहा हूं असद साहब की स्पीच के ऊपर, कल जो उन्होंने दिया है, पांच साल छह साल सात साल पुराने अखलाक के साथ यह हुआ, पहलू खान के साथ यह हुआ, रकबर के साथ यह हुआ, इसका मतलब क्या है?
क्या इनके खिलाफ बुलडोजर चलेगा? नहीं, मैं क्या इनके खिलाफ बुलडोजर चलेगा? अरे भाई, मैं तो आप कल की बात कर रहा हूं, मैं तो मैं साबित
एक सौ सर सर एक सौ पैंतालीस करोड़ का देश हो चुका है। आप चार वाक्य गिनाएंगे वहां से चालीस गिनाए जा सकते हैं।
मैं मैं चार नहीं गिना रहा हूं, मैं तो कल की बात बता रहा हूं सर।
मैं आपको दो गिनाता हूं। आपने बताया नोएडा के अंदर बलात्कारी को छुड़ाने के लिए भगवाधारी चले गए।
मैं कह रहा हूं क्या, अरे साहब एक मैं जी बताइए।
कलीम साहब एक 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 इसका जवाब आप दे दीजिएगा, फिर प्रोफेसर साहब सुनिए। अब अगर पश्चिम बंगाल के अंदर, मैं भी पुरानी बात कर रहा हूं, पश्चिम बंगाल के अंदर मुर्शिदाबाद में या मालदा में, मैं मुझे एग्जैक्टली नहीं याद है, अगर Facebook के ऊपर किसी लड़के ने कोई आपत्तिजनक टिप्पणी कर दी या तस्वीर भेज दी तो पुलिस थाना जला दिया था।
जी जी, पुरानी नहीं, नहीं करिए ना आप, आज की कल की करिए। जी जी जी।
स्कूल के अंदर किसी लड़की को हिजाब पहनने से मना कर दिया था तो स्कूल पर पत्थर मार दिए थे।
ठीक है,
कर्नाटक के अंदर वहां भी Facebook पर किसी ने कुछ लिख दिया था, एक चित्र बना दिया था, थाने में जाकर तोड़फोड़ पुलिस वालों को मारा।
सही है, ठीक है, ठीक है।
अब इसको क्या बोलेंगे?
उसके बाद क्या करा था पुलिस ने? पुलिस ने उनके खिलाफ यूएपीए लगाया, फिर पुलिस ने उनके खिलाफ बुलडोजर चलाया।
अरे सर ये ऐसे तो ऐसे तो यूएपीए यूएपीए एनएसए अयोध्या वालों पे भी लगने वाला है।
तो क्या इनके खिलाफ लगेगा? अरे साहब कहां लगा है?
फिर आप कहिए ये एक एक मैं ये कह रहा हूं इतने बड़े देश में ये ये इंस्टेंसेस कोट करके ये नैरेटिव बनाना कि पूरे देश में ये हो रहा है, बीस करोड़ लोगों के साथ ऐसा हो रहा है।
अभी लगने वाला है, लगा नहीं है। जिस दिन उनके घर पे बुलडोजर चल जाए, एक इंस्टेंस नहीं है, एक इंस्टेंस नहीं है। अच्छा आप मुझे बताइए, जहांगीरपुरी का जो वाकया
मैं एक एग्जांपल दूं?
नहीं, सर प्लीज रागी साहब के साथ आइए।
हुआ उसमें उसमें वीएचपी वालों ने पुलिस से लड़के अपने केस विड्रॉ करा लिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।